हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A23 5G phone में आप लोग back button को कैसे लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A23 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको back button को लगाना है। अगर आपके फ़ोन में जो बैक करने के लिए कोई भी वर्चुअल बटन नहीं है, जैसे कि मेरे फ़ोन में देख सकते हैं बैक करने के लिए यहाँ पर कोई भी बटन नहीं है, मुझे जो यहाँ पर गेस्चर को यूज़ करके बैक करना पड़ रहा है। अगर आपके फ़ोन में भी गेस्चर वाला जो है बैक है, लेकिन अगर आपको back button चाहिए गाइस, यहाँ पर तीन बटन होते हैं गाइस बैक करने के लिए, होम स्क्रीन जाने के लिए, रिसेंट ऐप को देखने के लिए। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में भी जो है back button को लगा सकते हो गाइस बिना किसी एप्लीकेशन वगैरह को डाउनलोड किए। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। back button को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो इस सर्च सेटिंग्स पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है गाइस navigation। navigation का स्पेलिंग आप लोग मेरे फ़ोन में देख सकते हो। navigation सर्च करते ही नेविगेशन बार का एक ऑप्शन आएगा, तो इस नेविगेशन बार पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही नेविगेशन बार का यहाँ पर सेटिंग आ जाएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, बटन्स और स्वाइप गेस्चर्स का। तो अगर आपको back button को लगाना है तो आपको इस बटन्स पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके फ़ोन में जो वर्चुअल back button आ जाएंगे, देख सकते हैं अभी जो यहाँ पर तीन बटन आ चुके हैं। अगर आपको इन बटन को उल्टा कर देना, मतलब ये back button जो है इधर लाना है लेफ्ट साइड में, तो यहाँ पर देख सकते हैं दो ऑप्शन है। आप लोग लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड में भी back button को ला सकते हो और राइट साइड में भी आप लोग ला सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy A23 5G phone में आप लोग back button को लगा सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।